नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका अपना Tejpal Godara, आपके अपने YouTube channel study agri zone में आपका स्वागत है। आपने माइकोराइजा के बारे में तो सुना होगा और आपको वैम या माइकोराइजा को लेकर आपके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे। आज की वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे कि माइकोराइजा क्या है और इसका उपयोग कैसे करते हैं और फसल या पौधे में यह क्या काम करती है, कितने प्रकार का होता है, एक एकड़ में सही डोज क्या होती है और इसको कौन-कौन सी फसल में डाल सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि माइकोराइजा क्या है। तो किसान साथियों, आप सोच रहे होंगे कि माइकोराइजा एक खाद है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। यह एक फंगस है। इसको किसान की मित्र फंगस भी बोलते हैं, इसको सहजीवी फंगस भी बोलते हैं, यानी कि पौधे की जड़ों के साथ ये सहजीवी संबंध बनाकर अपना काम करती है। इसी कारण इसको किसान की मित्र फंगस भी बोलते हैं। वैम या माइकोराइजा का पूरा नाम वेसिकुलर आर्बुस्कल्चर माइकोराइजल फंगस है। अब बात करेंगे कि माइकोराइजा पौधे में काम कैसे करती है और हमारी फसलों को इससे क्या फ़ायदा मिलता है। इसका मुख्य काम यही है कि पौधे की जड़ों का संपूर्ण विकास करवाना होता है। जो पोषक तत्व भूमि में या मृदा में इनएक्टिव फॉर्म या अप्राप्य अवस्था में या जो खाली पड़े रहते हैं, पौधे द्वारा या पौधे की जड़ों द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते हैं, उन पोषक तत्वों को घोलकर पौधे की जड़ों तक ले जाने का काम करती है। माइकोराइजा मुख्य पोषक तत्व जैसे फास्फोरस, द्वितीयक पोषक तत्व जैसे जिंक और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे बोरोन को घोलकर पौधे की जड़ों तक ले जाने का काम करती है। अब आपको पता होगा कि फास्फोरस तत्व के कारण ही अपनी जड़ों का विकास होता है। मतलब माइकोराइजा का मुख्य काम यही हुआ कि अपने पौधे की जड़ों का संपूर्ण विकास करवाना है, जिससे पौधे का सही विकास हो सके। इस फंगस का दूसरा काम पौधे की जड़ों में दूसरी या फिर हानिकारक फंगस के अटैक से भी ये बचाता है। इसका दूसरा काम माइकोराइजा फंगस मृदा को भुरभुरा बनाता है। वीडियो में आपको पहले ही बताया गया है कि यह मुख्य पोषक तत्व फास्फोरस को उपलब्ध करवाता है। फास्फोरस के रूप में मुख्य उर्वरक आपने डीएपी का उपयोग करते हैं। जो डीएपी आपने 20 से 25 किलोग्राम प्रति बीघा डाली है, उसको बिना माइकोराइजा के डीएपी में उपलब्ध फास्फोरस तत्व पौधे द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते हैं, जिससे मृदा अपनी कठोर बनती चली जाती है और इस वैम या माइकोराइजा के उपयोग से फास्फोरस तत्व का पूर्ण रूप से ग्रहण हो जाता है, जिससे मृदा अपनी भुरभुरी हो जाती है। मृदा भुरभुरी होगी तो मृदा के अंदर नमी ज़्यादा रहेगी और पौधे की वानस्पतिक वृद्धि या पोषक तत्व ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा रहेगी। अब बात करेंगे कि ये वैम काम कैसे करती है। इसका मुख्य काम पौधे की जड़ों के साथ मिलकर जो पौधे में माइक्रो रूट या जिसको सूक्ष्म जड़ें या जिसको हाइफी रूट बोलते हैं, उनका ये जाल बनाती है और ये जड़ें जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही मात्रा में जड़ों द्वारा पोषक तत्वों का ग्रहण होता है और पौधा स्वस्थ रहता है और इन पोषक तत्वों की कमी को पूरा कर लेता है।
अब बात करेंगे कि आपको माइकोराइजा कितनी अवस्था में मिलता है। माइकोराइजा आपको तीन अवस्था में मिल सकता है, दानेदार, पाउडर और लिक्विड। ये तीनों अवस्था में माइकोराइजा मार्केट के अंदर उपलब्ध है। वैम या माइकोराइजा का उपयोग कब करना चाहिए? वैम या माइकोराइजा का प्रयोग बिजाई के साथ ही करते हैं तो इसका रिजल्ट अपने को ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि बिजाई के बाद जब तक बीज अंकुरित होगा उस समय तक इस माइकोराइजा फंगस को ग्रोथ करने में या बढ़ने में समय मिल जाता है और जब जड़ों का विकास होगा तब ये अपने आप को जड़ों के साथ सहजीवी संबंध बनाकर पौधे को पोषण देना शुरू कर देता है। अगर आप इसका बुआई के समय उपयोग नहीं कर पाते हैं तो इसका उपयोग पहली या दूसरी सिंचाई के समय भी मिट्टी या यूरिया में मिलाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। इसकी सही मात्रा या डोज की बात करें तो इसका तीन से चार किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से उपयोग करना चाहिए। और कौन सी कंपनी का वैम उपयोग में लेना चाहिए? हर कंपनी का अलग अलग नाम से माइकोराइजा मार्केट के अंदर उपलब्ध है। जैसे श्री राम का जीवा के नाम से आता है, टाटा का रेली गोल्ड के नाम से आता है, नागार्जुना का गैलेंट के नाम से आता है। जो आपको सही लगे उसका उपयोग आप कर सकते हैं। माइकोराइजा का उपयोग अपने आमतौर पर सभी फसलों में इसका उपयोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम इस फसल में उपयोग नहीं करेंगे, इस फसल में उपयोग करेंगे, आप इसको सभी फसलों के अंदर उपयोग में ले सकते हैं। अगर आपको ये हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।